नहीं दुख से घबराए है, सुख की जिसे नहीं चाह है। सन्मार्ग में विचरे सदा, चलता न खोटी राह है। पावन परम अंतःकरण, गंभीर धीर विरक्त है। शम दम क्षमा से युक्त हो, इच्छा बिना ही मुक्त है।
चैतन्यं शाश्वतं शान्तं व्योमातीतं निरञ्जनं नादबिन्दुकलातीतं तस्मै श्री गुरवे नमः। सर्वश्रुतिशिरोरत्नं विराजितपदाम्बुजं वेदान्ताम्बुजमार्तण्डं तस्मै श्री गुरवे नमः। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुः उन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। अखण्डानन्दबोधाय शिष्यसन्तापहारिणे सच्चिदानन्दरूपाय रामाय गुरवे नमः।
अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। न गुरोः अधिकं तत्त्वं न गुरोः अधिकं परं गुरोः परतरं नास्ति तस्मात् सम्पूज्यते गुरोः। ध्यानमूलं गुरोर्मूर्तिः पूजामूलं गुरोः पदं मन्त्रमूलं गुरोर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरोः कृपा। ब्रह्मानन्दं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं द्वन्द्वातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं विमलमचलं सर्वधी साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। ॐ नमो ब्रह्मादिभ्यो ब्रह्मविद्या संप्रदायकर्तृभ्यो वंश ऋषिभ्यो महद्भ्यो नमो गुरुभ्यः। सर्वोपप्लवरहितः प्रज्ञानघनः प्रत्यगर्थो ब्रह्मैवाहमस्मि। नारायणं पद्मभवं वसिष्ठं शक्तिं च तत्पुत्र पराशरं च व्यासं शुकं गौडपदं महान्तं गोविन्दयोगीन्द्रम् अथास्य शिष्यं श्रीशंकराचार्यम् अथास्य पद्मपादं च हस्तामलकं च शिष्यं तन्त्रोटकं वार्तिककारम् अन्यान् अस्मद्गुरून् सन्ततम् आनतोऽस्मि।
श्रुति स्मृति पुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरं शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुः आत्मेति मूर्तिभेद विभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। अशुभा निर्निराचष्टि तनोति शुभ संततिं स्मृतिमात्रेण यत्पुंसां ब्रह्म तन्मंगलं परम्। अतिकल्याणरूपत्वान् नित्यकल्याण संश्रयात् स्मर्तॄणां वरदत्वाच्च ब्रह्म तन्मंगलं विदुः। ओंकारश्चाथ शब्दश्च द्वयेतौ ब्रह्मणः पुरा कंठं भित्त्वा विनिर्यातौ तस्मान् मांगलिकौ उभौ। ॐ तत्सत् परब्रह्मणे नमः। श्री राम जय राम जय जय राम। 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 धर्म की अधर्म का, प्राणियों में विश्व का, हर हर महादेव। अशरण शरण अकारण करुण करुणा वरुणालय, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम समर्थ, नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वरूप, अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक, परात्पर पूर्णतम पुरुषोत्तम परब्रह्म, सच्चिदानंद घन सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान, सर्वाधार सर्वाधिष्ठान भगवान श्री कृष्ण से Arjuna ने हाथ जोड़कर प्रार्थना किया, हे भगवान, कार्पण्य दोषोपहत स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्म सम्मूढ़ चेता यच्छ्रेयः स्यान् निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेहं साधि मां त्वां प्रपन्नम। हे भगवान, अज्ञानता के कारण, अज्ञान जनित मोह के कारण मेरा स्वभाव नष्ट हो गया है। धर्म को भी सम्यक प्रकार से नहीं जानता हूँ। मेरा परम कल्याण किस प्रकार से होगा उस उपाय को भी नहीं जानता हूँ। आप सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान ईश्वर हैं, इसलिए आप जानते हैं। मैं अल्पज्ञ अल्पशक्तिमान जीव हूँ, इसलिए मैं नहीं जानता हूँ। आपके बताने से मैं भी जान सकता हूँ। इसलिए हे भगवान, आप सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान ईश्वर का मैं शिष्य हूँ, आपकी शरण में हूँ। मेरा तन मन बुद्धि प्राण आपके चरणों में अर्पण है। आप मेरे परम कल्याण का उपाय बतावें। तो भगवान श्री कृष्ण बोले, हे Arjuna, सावधान मन से श्रवण करो। नासतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते सतः, उभयोरपि दृष्टोऽन्तस्तुनयोस्तत्त्वदर्शिभिः। अविनाशी तु तद्विद्धि येन सर्वम् इदं ततं, विनाशम् अव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्हति। अन्तवन्त इमे देहा नित्यस्योक्ता शरीरिणः, अनाशिनो अप्रमेयस्य तस्मात् युध्यस्व भारत। यैनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम्, उभौ तौ न विजानीतो नायं हन्ति न हन्यते। Arjuna, आत्मा और अनात्मा दो वस्तुएं हैं। ये शरीर अनात्मा है और शरीर में रहने वाला, शरीर को देखने वाला आत्मा है। और जितने भी कर्म हैं वो देह, इंद्रिय, मन, बुद्धि, प्राणों में ही हैं। आत्मा में किसी प्रकार का कर्म नहीं है, वो तो केवल दृष्टा साक्षी मात्र है।
और आत्मा न किसी को मारता है, न किसी के द्वारा मारा जाता है। नायम हंति और न हन्यते, न किसी को मारता है और न दूसरे के द्वारा मारा जा सकता है। क्यों? क्योंकि आत्मा अजन्मा है। कौन उसको मार सकता है? जिसका जन्म ही नहीं हो उसको कौन मारेगा? और उसमें कर्म नहीं है, क्योंकि दृष्टा साक्षी मात्र। तो न जायते म्रियते वा कदाचिन् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः। अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीरे। Arjuna आत्मा न जायते इसलिए न म्रियते। Arjuna आत्मा का जन्म नहीं होता है तो फिर मृत्यु क्या होगी? अरे मृत्यु तो उसी की होगी जिसका जन्म होगा। जब आत्मा का जन्म ही नहीं है तो मृत्यु क्या होगी उसकी, और कौन मारेगा आत्मा को? मृत्यु तो उसको मारती है, काल तो उसको मारता है जिसका जन्म होता है। जातस्य ही ध्रुव मृत्यु, ध्रुवम जन्म मृतस्य च। Arjuna जिसका जन्म होता है उसकी मृत्यु ध्रुव है, माने अटल है। तो शरीर का जन्म होता है तो शरीर की मृत्यु भी है, पर आत्मा का तो जन्म ही नहीं है। सब शरीरों में बैठकर जो देख रहा है वो आत्मा है, माने अपना स्वरूप है। मैं देखने वाला हूँ, शरीर मेरा दिखाई पड़ता है। और ये जितने भी शरीर हैं, स्त्री पुरुष मनुष्य पशु पक्षी वृक्ष पर्वत सूर्य चंद्र देवी देवता, सब भगवान की माया से एक क्षण में बन जाते हैं और पुनः मिट भी जाते हैं। पर सबके भीतर बैठ के देखने वाला भगवान कहते हैं मैं ही हूँ, अहम पश्यामि, मैं ही सब में बैठ के देखता हूँ। इसलिए जो जीवात्मा है वो तो मेरा ही स्वरूप है। शरीर मेरी माया से बन गए हैं और सब में बैठकर मैं ही देख रहा हूँ। तो मैं और मेरी माया दो ही हैं, तीसरा कोई नहीं। तो जीवात्मा चूंकि मेरा ही स्वरूप है इसलिए जीवात्मा देखता है और शरीर दिखाई पड़ता है।
तो यदि मरेगा तो शरीर, जन्मा है तो शरीर और मरेगा तो शरीर, और मैं तो जन्मा नहीं हूँ इसलिए मर नहीं सकता हूँ। शरीर के मरने पर भी आत्मा नहीं मरता है, क्योंकि आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है। जब उसका जन्म ही नहीं हुआ तो कैसे मरेगा? शरीर का जन्म हुआ है वो भी मेरी माया से जन्म हुआ है। मुझे ईश्वर के शरीर और जीव के शरीर सब मेरी माया से बन जाते हैं। मुझे ईश्वर के शरीर हैं राम, कृष्ण, विष्णु, शिव, शक्ति, सूर्य, गणेश, कच्छ, मच्छ, बामन, वराह, नृसिंह आदि, ये सब मुझे ईश्वर के शरीर जिन्हें अवतार कहते हैं। और ये जीव के शरीर हैं स्त्री, पुरुष, मनुष्य, पशु, पक्षी, वृक्ष, पर्वत, ये जीव के शरीर हैं। किंतु Arjuna ये सभी शरीर मेरी माया से एक क्षण में बन जाते हैं, क्योंकि मैं सामग्री तो लेता नहीं। ये शरीर कोई सामग्री से तो नहीं बने हैं। जैसे कोई मकान बनावे तो उसमें सामग्री की जरूरत होती है, ईंटा, पत्थर, सरिया, सीमेंट, ये सामग्री की जरूरत होती है। तो Arjuna ये शरीर भी एक भवन है और इनमें मैं रहता हूँ, पर मैंने कोई सामग्री नहीं लिया है। अपनी माया से, इच्छा मात्र से सब शरीरों को बना दिया हूँ और स्वयं मैं सबके हृदय में बैठ करके सबकी आंखों से मैं ही देख रहा हूँ। तो ये सारा संसार मेरी माया से बना है, इसलिए सारी संसार माया है। और मैं देखने वाला स्वयं सच्चिदानंद घन श्री कृष्ण हूँ। श्री कृष्ण कहते हैं मैं ही देखता हूँ, इसलिए जीवात्मा मेरा स्वरूप है। और ये शरीर सबके, मेरा शरीर भी मैंने अपनी माया से एक क्षण में बना लिया है, प्रकट हो गया। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। Arjuna साधुओं की, ब्राह्मणों की, गौओं की, देवताओं की रक्षा करने के लिए और दुष्टों के दलन करने के लिए मैं युग युग में प्रकट हो जाता हूँ।
और जब ये काम कर देता हूँ फिर अंतर्धान हो जाता हूँ, तो मैं प्रकट हो जाता हूँ। कैसे? अपनी माया से प्रकट हो जाता हूँ और सब दुष्टों का संहार करके, और जब काम पूरा हो गया तो अंतर्धान हो जाता हूँ। पर जब सब शरीरों में जो बैठ के देख रहा है, इस शरीरों के रहने या न रहने से देखने वाले मुझ आत्मा का कुछ भी बनता बिगड़ता नहीं, ज्यों का त्यों मैं प्रकाशमान रहता हूँ। इसलिए हे Arjuna, तू अपने आप को मेरा स्वरूप जान और इन शरीरों को मेरी माया जान। तो मैं और मेरी माया दो ही चीज है Arjuna, तीसरा कुछ भी नहीं। तो न जायते म्रियते वा कदाचिन्नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीरे। शरीर के नाश होने पर भी आत्मा का नाश नहीं होता। वेदा विनाशिनं नित्यं येनम अजमव्ययं कथं स पुरुषः पार्थो कम घातयति हन्ति कम। Arjuna, जो कोई अपने आत्मा को अविनाशी जानता है और नित्य सत्य जानता है, वो कहो और कर्म नहीं है आत्मा में, तो कहो किसको मारेगा और किसके द्वारा किसी को मरवाएगा। ये तो मारना मरवाना ये माया राज्य में है, मेरी देह इंद्री मन बुद्धि प्राणों में है ये सब प्रकार के कर्म, अच्छे भी बुरे भी। मुझ में तो कोई कर्म है नहीं, दृष्टा में अकर्म हूँ। इसलिए माया का खेल है मारना मरवाना, धर्म अधर्म, पाप पुण्य, शुभ अशुभ, देह इंद्री मन बुद्धि प्राण, इन्हीं में सब कर्म है। और मैं तो अकर्म हूँ, दृष्टा साक्षी मात्र हूँ। तो जीवात्मा तो सब में, शरीर में मेरा ही रूप, तो मैं एक हूँ, इसलिए आत्मा एक ही है, दो नहीं। शरीर अनेक हैं, सब शरीरों में आत्मा एक है। शरीर एक मंदिर है, मंदिर अनेक प्रकार के नाम रूप के हैं।
परंतु जो देव है, देखने वाले को देव कहते हैं। हर शरीर रूपी मंदिर में बैठ के जो देख रहा है वो देव है। तो Arjuna, देव तो मैं ही हूँ और देह देवालय है। देहो देवालयः प्रोक्तः सजीवः केवलः शिवः त्यजेत अज्ञान निर्माल्यम सोहम भावेन पूजेत। Arjuna, देह देवालय और देह के भीतर बैठ करके जो देखने वाला है वो सच्चिदानंद घन ब्रह्म है, शिव है। इसलिए मैं देह हूँ, इस अज्ञान रूपी निर्माल्य का त्याग करो। तू देह नहीं है Arjuna, तू देखने वाला दृष्टा साक्षी मेरी आत्मा, मेरा स्वरूप। ये भगवान कह रहे हैं। तो वेदा विनाशिनम नित्यम येनमजमव्ययम कथम स पुरुषः पार्थो कम घातयति और हन्ति कम। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देही। Arjuna, मनुष्य जैसे पुराने कपड़े जब हो जाते हैं तो उनको छोड़ देता है और जो नए कपड़े पहन लेता है। तो इस प्रकार से जीवन में कितने ही मनुष्य कपड़े पुराने उतार चुका और नए पहन चुका, पर पुरुष तो वही का वही है ना। पुरुष तो नहीं बदला, खाली कपड़े ही बदले हैं। इसी प्रकार से है Arjuna, सब शरीरों में बैठ करके देखने वाला मैं ही पुरुष हूँ और ये शरीर सब कपड़े हैं और मैं पुरुष हूँ। और ये स्त्री आदि पुरुष आदि के जो शरीर हैं ये तो कपड़े हैं, ये पुराने हो गए, इनको छोड़ दिया और नए कपड़े पहन लिया। तो मैं तो पुरुष वही का वही रहा, कपड़े ही बदलते रहे, शरीर ही बदलते रहे।
और मैं पूर्ण हूँ सत्य से, ज्ञान से, आनंद से, पूर्णत्वात् पुरुषः। जो सत्य से पूर्ण है, ज्ञान से पूर्ण है, आनंद से पूर्ण है, उसको पुरुष कहते हैं। तो Arjuna, मैं सत्य से पूर्ण हूँ क्योंकि मेरा जन्म मरण नहीं है, इसलिए मैं सत्य हूँ। ज्ञान से पूर्ण हूँ क्योंकि अनंत अखंड ज्ञान रूप हूँ। आनंद से पूर्ण हूँ, आदि अंत रहित आनंद का सिंधु हूँ, मैं पूर्ण हूँ। तो मैं तो ज्यों का त्यों ही रहूंगा, खाली ये शरीर बनते बिगड़ते रहते, शरीर ही बदलते रहते, और वो भी माया से। माया से मैं क्षण मात्र में बना लेता हूँ अपने शरीर। राम कृष्ण विष्णु शिव शक्ति ईश्वर और स्त्री पुरुष मनुष्य पशु पक्षी के रूप में बना लेता हूँ एक मिनट में, क्योंकि माया से बनाना है ना। इच्छा किया सब बन गए, इच्छा किया ये सारा विश्व विराट बन गया, सारा संसार मेरी इच्छा मात्र से बन जाता है। इच्छा शक्ति मेरी माया है। ब्रह्मांड निकाया निर्मित माया, रोम रोम प्रतिवेद कहाए। मेरी माया क्षण मात्र में अनंत कोटि ब्रह्मांड बना देती है और मैं सब शरीरों के भीतर बैठ करके देखता हूँ। तो जैसे वस्त्रधारी वस्त्र नहीं हो सकता है, ऐसे ही देहधारी देह नहीं हो सकता है, क्योंकि देह वस्त्र है और जो देह को धारण करता है वो तो स्वयं मैं ही हूँ। माया से देह बना लिया, उसको धारण कर लिया, जब चाहे जब उतार दिया। यथानेकन वेश धरी नृत्य करे नट कोय, जोई जोई वेश बनावई आप न होवे सोए। Arjuna जैसे नट जब नाटक में जाता है तो वेश बना के जाता है। नाटक करना है ना, खेल करना है ना, तो खेल में तो वेश बनाना ही पड़ेगा।
हम आप लोग, हमारे गांव के लड़के लड़कियां जब कोई नाटक रामलीला या रासलीला या कोई महाभारत की लीला करते हैं तो सज्जनों वेश बनाना ही पड़ता है। कपड़ा पहन लिया, वेश बन गया। राम का कपड़ा पहन लिया, राम बन गया। रावण का कपड़ा पहन लिया, रावण बन गया। सचमुच में वो राम रावण नहीं है, वो तो गांव घर के लड़के लड़कियां हैं। सीता का कपड़ा पहन लिया, सीता बन गया। परंतु नाटक में फिर वैसा ही अभिनय करना पड़ता है जैसा कपड़ा पहने। और कहना भी पड़ता है मैं राम हूँ, मैं रावण हूँ, मैं सीता हूँ, कहना पड़ता है। पर भीतर से कोई अपने आप को भूल नहीं जाता है। सब जानते हैं मैं अमुक गांव का अमुक लड़का हूँ, अमुक लड़की हूँ। और ऊपर ऊपर से जब तक जितनी देर नाटक खेलते हैं उतनी देर अपने को राम कहेंगे, रावण कहेंगे, सीता कहेंगे, और भीतर से अपने आप को जानते रहते हैं। और जब नाटक खत्म हुआ तो कपड़ा उतार देते हैं, फिर अपने वास्तविक स्वरूप में आ जाते हैं। इसी प्रकार से हे Arjuna, ये सारा संसार मैंने माया से रचा है, किस लिए? ये नाटक है मेरा। सब शरीर रूपी कपड़े मैंने ही धारण किए हैं, मैंने ही बनाए, मैं ही धारण कर रहा हूँ। सब कपड़ों के भीतर मैं स्वयं हूँ। मैं ही माता पिता भ्राता भगनी पत्नी पुत्र परिवार सब बना हुआ हूँ। और मैं ही कहता हूँ मैं ही रानी हूँ, मैं ही राजा हूँ, मैं ही स्त्री हूँ, मैं पुरुष हूँ, कहता हूँ नाटक भर के लिए। और जब नाटक खत्म हुआ तो सब कपड़े उतार देता हूँ, फिर जो कहते हूँ आप अकेला का अकेला हूँ। इस प्रकार से हे Arjuna, ये कपड़े शरीर तो केवल नाटक खेलने के लिए मैंने धारण किया है, तो ये सब मेरा खेल ही जानना चाहिए। मैं ही रामलीला कर रहा हूँ। रामलीला में अनेक राम और उधर रावण के पात्र मैं ही बना हुआ हूँ, क्योंकि रामलीला केवल राम से नहीं बनेगी, रावण भी चाहिए। नहीं तो रामलीला कैसे और रामायण कैसे लिखी जाएगी बिना रावण के? खेल में सबकी जरूरत होती है। अच्छा, खेल में कोई अच्छा बुरा भी नहीं होता है।
अरे खेल तो एक देखने की चीज है, विनोद के आनंद, खेल के देखने का आनंद लेना है। खेल खत्म होने पर तो वो सब फिर वो राम रावण आदि रहते नहीं, वो तो अपने घर के सब अपने साथी लोग हैं, मित्र लोग हैं। इसलिए इसको खेल जानना चाहिए। राम लीला है ना, लीला नाम खेल का है। रास लीला है ना, लीला नाम खेल का है। भगवान कहते हैं मैं ही गाऊ है गोप ग्वाल ग्वाल बाल गोपियां मैं ही बना हुआ हूँ। ये गौएं गोपी ग्वाल बाल ये तो कपड़े ही हैं ना, जो दिखाई पड़े सब कपड़े हैं। अब सबके भीतर बैठ के जो देख रहा है वो तो भगवान कहते हैं मैं ही हूँ। <coughs> दूसरा तो दो नहीं है देखने वाले, सब शरीर में एक ही है। <coughs> इसलिए वैसा ही अभिनय करता हूँ। खेल में कोई ना अच्छा है ना कोई बुरा है, कोई कंस बना है तो कोई कृष्ण बना है, परंतु ये कंस और कृष्ण के कपड़े ही तो हैं। भीतर कंस के शरीर में, कृष्ण के शरीर में देखने वाला तो एक ही ब्रह्म है, परमात्मा ही है, देख रहा है, उसमें तो कोई फर्क नहीं है। हर शरीर में देखने वाला एक ही है, दो नहीं। खेल खत्म हुआ, कपड़े उतार दिए, तो एक अकेला कृष्ण रह जाता है, एक भगवान ही रह जाते हैं। तो यथा अनेकन वेश धरि नृत्य करे नट कोय, जो जो वेश बनावई आप न होवै सोए। तो इस प्रकार से सज्जनों, ये सब कपड़े, शरीर रूपी कपड़े भगवान ने अपनी माया से एक क्षण में बना दिए हैं और सब शरीरों के भीतर बैठ के आप ही देख रहा है, आप ही खेल कर रहा है, दूसरा कोई नहीं है सज्जनों। तो वस्त्र भी उसी ने बनाए हैं और सबके भीतर बैठ के आप ही देखता है, आप ही खेल करता है। नंदगांव बरसाना से, वृंदावन से बहुत गोपियां मथुरा जाया करती थीं।
दूध दही मक्खन मलाई मट्ठा आदि बेचने के लिए जाया करती थी। और एक दिन थोड़ा अंधेरा हो गया, शाम हो गई, तो जब घाट में आई जमुना के किनारे, तो नौका वाले अपने नौका बांध के घाट में अपने घर चले गए थे, कोई था नहीं। और इन गोपियों ने पुकारा, अरे भाई कोई केवट है, कोई मल्लाह है? तो नौका वाले तो सब चले गए थे। तो एक छोटा सा रूप धारण करके, केवट का वेश बना करके और एक छोटी सी नौका ले करके भगवान आ गए केवट के वेश में और कहा, हाँ गोपियों क्या बात है? कहा, भाई हमको जमुना पार उतार दो और अपनी उतराई ले लो, अंधेरा हो रहा है, हमारे सास ससुर सोचते हो गए होंगे कि इतनी देर क्यों किया आज भाई ये, इसलिए उतार दो जल्दी से। तो मल्लाह के रूप में जो कृष्ण हैं उन्होंने कहा, भाई देखो तुम बहुत हो, मेरी नौका छोटी है, मैं भी छोटा हूँ, तो एक एक करके तुम बैठ जाओ, मैं एक एक करके तुमको उतार दूंगा और तुम सब लोग बैठ जाओगे। जमुना जी बढ़ रही हैं, बीच में बीच धार में पहुंचे और कहीं नौका डगमगाने लगी, पानी भर गया तुम्हारे भार से और डूब गई, तो इसलिए तुम एक एक करके बैठो। तो गोपियां बोली, नहीं भैया हम तो साथ ही चलेंगी, नहीं तो एक एक करके उतारने में तो बहुत रात हो जाएगी, हम साथ ही चलेंगे जब चलेंगे। तो कहा, देख लो, सोच लो, हमारी नौका तुम देखा ही रहे हो, मैं भी छोटा, डूब जाएगी तो तुम क्या करोगे, फिर मुझे ही दोष दोगे, इसलिए एक एक करके चलो। <coughs> तो जब नहीं मानी गोपियां तो कहा, भाई बैठो, मुझे दोष नहीं देना। सबको बैठा लिया। अब लेकर के चले। जब बीच धार में पहुंची नैया ये मल्लाह रूपधारी कन्हैया बोला, गोपियों देखो नौका भरने लगी है, डगमगाने लगी है, पानी भरने लगा है और तुम्हारा बोझा बहुत है, तो फिर डूब जाएगी तो क्या करोगी? इसलिए क्या करो, ये जो गहना बहुत पहने हो तुम, सोने चांदी के आभूषण पहने हो, इनका बोझा बहुत है, इनको उतार करके फेंक दो। अब वो सोचती है हमारे सास ससुर क्या कहेंगे, और ये जो मटका लिए हो दूध दही मक्खन मलाई बेचने वाली, ये मटके भी फेंक दो। कहती है कि देखो हमारी कई पीढ़ियों से ये मटके पुराने सीधे चले आ रहे हैं, हमारी सास क्या कहेगी, मटका कहाँ फेंक आए। तो वो कहती हैं कि हम इसको इनको कैसे फेंक दें, हमारे सास ससुर क्या कहेंगे। तो मल्लाह रूपधारी कृष्ण कहते हैं कि भाई तुमको अपने प्राण ज़्यादा प्यारे हैं कि ये मटके और गहने ज़्यादा प्यारे हैं? प्राणों से प्यारा तो कोई नहीं ना होता। कहा प्राण ज़्यादा प्यारे हैं, तो बोले जल्दी करो, नौका डूबने वाली है। तो सज्जनों अब क्या करें, प्राण तो सचमुच में बहुत प्यारे। मटके फेंक दिए, गहने उतार उतार के सब फेंक दिए। अब नौका कुछ हल्की हो गई। कृष्ण उस पार लिवा गए, उतर गए। जब उस पार उतर गए तब कन्हैया ने कहा, ये जमुना जी ने ले लिया है तुम्हारे गहने मटके सब। बोले हाँ। कहा जमुना जी तो मेरी पटरानी है, उनके पास कोई कमी नहीं है मेरी पटरानी के पास में, वो तुम्हारे सब मटके और गहने सब लौटा देंगी। तो जमुना जी ने सब लौटा दिया। तो गोपियों ने कहा, अरे मल्लाह, सच बचा तो कौन है, तेरी नैया है। तो कन्हैया कहते हैं, नैया हमार और नैया भी हम हैं, हम ही खेवनहार। नैया हमारी है और नैया भी मैं ही हूँ, खेने वाला भी मैं ही हूँ, मने मुझसे भिन्न कुछ है ही नहीं।
ये लीला देखो भगवान की। साधन भी वही है, अब इसका अर्थ समझो, साधन भी वही है और साध्य भी वही है। Gita अध्याय 9 में भगवान ने कहा, Arjuna, पिता हमस्य जगतो माता धाता पितामह वेद्यम पवित्रम ओंकारो ऋग साम यजुरेव च। Arjuna, जगत का पिता मैं हूँ और माता, Arjuna माता भी मैं ही हूँ। कहते हैं, Arjuna कहता है, संसार में तो प्रभु ऐसा देखने में नहीं आता है, पिता माता दो होते हैं और तीसरा पुत्र होता है। अब आप ही पिता भी हो और माता भी हो। Arjuna तो भगवान कहते हैं, हाँ, पिता हमस्य जगतो माता और धाता संसार को धारण करने वाला, कहा धारण करने वाला भी मैं हूँ। और पितामह, कहा मेरा पिता पितामह भी मैं ही हूँ। वेद्यम पवित्रम ओंकार, जानने योग्य पवित्र ओंकार भी मैं ही हूँ। ओंकार का विस्तार ये सब वेद ऋग साम यजुरेव चा, ये मेरे जानने के साधन हैं। कहा साधन भी मैं ही हूँ। और ये स्त्री पुरुष मनुष्य ये जो शरीर है ना, ये भी मेरे जानने के साधन हैं। ये शरीर नहीं होंगी तो इंद्रिय मन बुद्धि नहीं होगी तो मुझको जानेगा कैसा? इसलिए ये शरीर स्त्री पुरुष के शरीर भी मैं ही हूँ, मनुष्य शरीर मैं ही हूँ, क्योंकि इन्हीं के द्वारा तो ये साधन है मेरे जानने के। तो साधन भी मैं ही हूँ और जानने योग्य मैं परमात्मा साध्य हूँ, तो साध्य भी मैं ही हूँ। मत्ता परतरम नान्यत किंचिदस्ति धनंजय मयि सर्वमिदं प्रोतम सूत्रे मणिगणा इव। Arjuna, मुझसे भिन्न कुछ भी नहीं है, मैं ही मणियों के भीतर सूत्र के समान सब संसार में ओत प्रोत हूँ।
तो सर्वरूप भी मैं ही हूँ, सबसे अलग भी मैं ही हूँ, तो साधन भी मैं ही हूँ। ये मनुष्य शरीर भगवान के प्राप्ति का मुख्य साधन है। ये मनुष्य शरीर से ही मैं जाना जा सकता हूँ, पशु पक्षी के द्वारा नहीं। तो ये साधन भी मैं ही हूँ, और मैं साध्य हूँ, तो दोनों ही मैं हूँ। इसलिए मुझसे भिन्न कुछ है ही नहीं। जब मुझको जान लेता है ये मनुष्य शरीर के द्वारा जीव, तब फिर साधन का काम पूरा हो जाता है। फिर साधन रहे या न रहे। जैसे नौका गंगा पार करने का, जमुना पार करने का साधन है। अब जब गंगा जमुना पार कर लिया तो फिर नौका का काम नहीं रहता, नौका छोड़ दिया जाता है। इसी प्रकार से जब भगवान को जान लिया तो ये शरीर रूपी नौका का साधन भी पूरा हुआ। इसने अपने परमात्मा को जान लिया, साधन का काम पूरा हुआ। अब ये साधन दूसरे को भगवान के बताने के काम में आएंगे। जैसे नौका पार कर लेने पर जो पार हो गया उसका तो अब नौका की जरूरत नहीं है, अब वो नौका दूसरों को उतारेगी। इसी प्रकार जिनको ज्ञान हो जाता है, अपना काम इन शरीरों से पूरा हो गया। अब जब तक ये शरीर रहेगा प्रारब्ध पर्यंत तो दूसरों को ज्ञान कराएगा भगवान का। प्रारब्ध पूरा होने पर ये नौका भी छूट जाएगी, फिर एक भगवान रह जाएगा। ये शरीर कहाँ जाएगा? भगवान से प्रकट हुआ था, भगवान में मिल जाएगा, फिर एक सत्य भगवान रह जाएंगे। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। धर्म की अधर्म का, प्राणियों में विश्व का, हर हर महादेव। बोलो सच्चिदानंद भगवान की जय।